Season five episode eleven start होता है और हमें दिखता है कि Todd ने वॉल्टर को कॉल किया होता है। वो वॉल्टर को बता रहा होता है कि हमारी अब मैनेजमेंट चेंज हो गई है। यानी प्रीवियस एपिसोड में हमने देखा कि लीडिया के कहने पर उसने पूरे ड्रग डीलर को ख़त्म कर दिया है, उसकी पूरी टीम भी मार डाली है। तो अब Todd कुक करने वाला है, तो इसलिए वो उसे ये सब बता रहा होता है। Todd एक कैफ़े पर होता है और वो उसके अंकल को बताता है कि कैसे हमने ट्रेन से इतना बड़ा मेथलेमिन चुराया। वो बोलता है कि ये हिस्ट्री का सबसे बड़ा ट्रेन हाइस्ट था। नेक्स्ट सीन में आते हैं हम जेसी पर। अब Hank जेसी की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आया हुआ होता है। उसे एक चांस मिला होता है जेसी से बात करने के लिए। वो जेसी को बोलता है कि मैं हाइजनबर्ग की तलाश कर रहा हूँ और मुझे पता है कि वो वॉल्टर ही है। तुम अगर मुझे हेल्प करोगे, तुम्हारे बिजनेस के बारे में मुझे सब कुछ बताओगे, तो मैं भी तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ। तुम जब अब अरेस्ट होने वाले हो तो मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकलवा सकता हूँ। मुझे पता है कि तुम खुश नहीं हो, क्योंकि खुश लोग ऐसे पैसे फेंकते हुए नेबरहुड से नहीं जाते। जेसी उस पर नाराज़ होता है क्योंकि उसने उसे बहुत ही मारा हुआ होता है, तो वो उसे कुछ भी नहीं बता रहा होता। फिर भी Hank पूरी कोशिश करता है, पर तभी वह सॉल आ जाता है। फिर सॉल उसे डांटता है और हमें वॉल्टर दिखता है। वो सॉल को बोल रहा होता है कि कितने भी पैसे लगे पर उसे तुम बाहर निकालो। वॉल्टर को Hank ने पंच किया होता है तो इसलिए वो अपने आँख पर मेकअप लगा रहा होता है। फिर वॉल्टर जूनियर उसे बता कर जाता है कि मैं आंट मरी के पास जा रहा हूँ, उसे हेल्प लग रही है उसके कंप्यूटर के लिए और मैं रात पर भी वही रुकने वाला हूँ। अब वॉल्टर को उसे नहीं जाने देना होता तो वो वॉल्टर जूनियर को रोक लेता है। उसे बोलता है कि मेरा अब कैंसर वापस आ गया है। वो उसे बोलता है कि तुम्हें वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मुझे बहुत ही पॉजिटिव लग रहा है और हम इससे लड़ लेंगे। यह सब सुनकर अब वॉल्टर जूनियर मरी के पास नहीं जाने वाला। Hank जब घर पर आता है तो मरी उसे पूछती है कि क्या तुमने सब कुछ बता दिया। Hank बोलता है कि मैं अभी किसी को भी नहीं बता सकता। फिर स्काइलर और वॉल्टर जो होते हैं तो वॉल्टर की एक वो वीडियो क्लिप बनाते हैं। फिर Hank, मरी, वॉल्टर और स्काइलर सब एक जगह मिलते हैं। ये आउटडोर होटल होता है। इस मीटिंग में फिर वॉल्टर Hank और मरी को बोलता है कि हमारे बच्चे को इससे बाहर छोड़ दो। वॉल्टर जूनियर को अभी अभी पता चला है कि मेरा कैंसर वापस आ गया है और ये जो साल था ये बहुत ही उसके लिए डिफ़िकल्ट था, तो उसके लिए और भी डिफ़िकल्ट इस सब को मत बनाओ। मरी बोलती है कि तुम लोगों ने ही बच्चों को हमारे घर छोड़ा था क्योंकि तुम्हारे यहाँ सेफ नहीं है। फिर स्काइलर बोलती है कि जो हो रहा था वो पास्ट में था, अब वॉल्टर ये सब कुछ नहीं कर रहा, अब वॉल्टर इस बिजनेस में नहीं है तो बच्चों को कोई भी ट्रबल नहीं हो सकता।
मरी वॉल्टर को बोलती है कि तुम मर जाओ, इससे बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Hank बोलता है कि मरने से कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। Hank बोलता है कि इसने जो भी किया है इसके लिए इसको सज़ा होनी चाहिए, इतनी जल्दी ये इससे भाग नहीं सकता। फिर वॉल्टर ने जो वीडियो क्रिएट की हुई होती है उसकी एक सीडी वो उनको दे देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। Hank जब घर आकर वो सीडी लगाता है तो उस सीडी में वॉल्टर ने मैसेज दिया होता है। वो बोल रहा होता है कि Hank ने मुझे मेथ कुक करने के लिए बोला था, मैं Hank के अंडर ही एक बहुत ही मेथ एम्पायर चला रहा हूँ। Hank के डीए में कनेक्शंस थे, तो एक साल पहले जब मुझे कैंसर हुआ था तब उसने मुझे मेथ कुक कर सकते हो या नहीं ये सवाल पूछा था। मैं मेरे फैमिली के लिए कुछ पैसे छोड़कर जाना चाहता था और मेरी मजबूरी थी, इसलिए मैं उसके अंडर काम करने लगा। Hank का गुस्तावो फ्रिंग पार्टनर था। उन दोनों के बीच में कुछ झगड़ा हो गया तो गुस्तावो फ्रिंग ने ही Hank पे गोली चलवाई थी। Hank के जो मेडिकल बिल्स थे वो फिर मुझे ही पे करने पड़े। मुझे इन सबसे निकल जाना चाहिए था, पर Hank ने मुझे थ्रेटन किया। फिर डॉन सालामांका से मिलकर Hank ने गस फ्रिंग को मार दिया। मैंने ही उसका जो बॉम्ब था वो बनाया था। मैं मैथ कुक करना ना बोल रहा था तो इसलिए उसने मेरे बच्चों को भी उसके घर पर रखा था। अभी अभी मैंने उसको फिर से बताने की कोशिश की तो उसने मुझे फिर से पंच किया और Hank ने उसे प्रीवियस में मारा हुआ होता है तो उसकी ज़ख्म वो दिखाता है। फिर Hank मरी से पूछता है कि कौन से बिल वॉल्टर ने पे किए थे, तो मरी बोलती है कि तुम्हारी जो थेरेपी वगैरह थी उसके सब बिल्स वॉल्टर ने ही पे किए थे, तुम हमारा इंश्योरेंस वो कवर नहीं करने वाला था और वॉल्टर ने मुझे बताया था कि ये गैम्बलिंग मनी है तो इसलिए मैंने उसे पे करने दिए थे। Hank बोलता है कि तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। फिर डेजर्ट में मीटिंग हो रही होती है सॉल, जेसी और वॉल्टर की। वॉल्टर वहाँ आकर सबकी गाड़ी चेक करता है, उस पर ट्रैकर है या नहीं ये वो चेक कर रहा होता है। वॉल्टर फिर जेसी से पूछता है कि उसे क्या क्या मालूम है। जेसी बोलता है कि तुम्हें उसे मालूम है कि तुम हाइजनबर्ग हो, पर उसे इतना एविडेंस वगैरह उसके पास कुछ भी नहीं है। उसने डीए को भी कुछ भी नहीं बताया है क्योंकि उसकी टीम वहाँ नहीं थी। फिर वो जेसी को समझाता है कि तुम्हें अब फिर से नई शुरुआत करनी चाहिए, तुम अभी भी यंग हो और तुम नई शुरुआत कर सकते हो, फैमिली क्रिएट कर सकते हो, तुम्हारी लाइफ चेंज कर सकते हो। वो उसको सेल कर रहा होता है कि तुम्हें अब यहाँ से चला जाना चाहिए, तो जेसी उस पर चिढ़ जाता है कि तुम कभी ना कभी तो सच बोल दो, तुम्हें अगर चाहिए कुछ तो डायरेक्टली पूछ लो, मैं तुम्हें ना नहीं बोलने वाला। और तुमने ये जो मीटिंग रखवाई है ये भी डेजर्ट में ही है, यानी कि अगर मैं ना बोला तो तुम मुझे मार दोगे।
जेसी यह सब बोलते बोलते रो रहा होता है तो वॉल्टर जाकर उसे हक करता है। जेसी अब चला जाएगा, इससे वॉल्टर को भी बहुत दुख हो रहा होता है। Hank ने जेसी का पीछा करवाने के लिए दो लोग असाइन किए होते हैं। Hank का पार्टनर वहाँ आकर उसे बोलता है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, वो मेरे आदमी है और मुझे बॉस को भी जवाब देना पड़ेगा। Hank फिर वहाँ से निकल जाता है और वो खुद जेसी का पीछा करने में लग जाता है। जेसी फिर सॉल के पास आया हुआ होता है। सॉल के पास उस आदमी का नंबर होता है जो लोगों को डिसअपेयर करके नई आइडेंटिटी देख के जिस कंट्री में उन्हें जाना होता है उस कंट्री में वो पहुंचवा देता है। तो अब जेसी वहाँ से गायब होने वाला होता है। जेसी वीड कर रहा होता है तो सॉल उसे बोलता है कि अगर तुम वहाँ हाई गए तो वो तुम्हें पिकअप नहीं करने वाला। वो उसे स्ट्रिक्टली वार्निंग देता है कि तुम्हें वहाँ अवेलेबल होना ही है, क्योंकि अगर तुम वहाँ नहीं गए तो वो फिर से तुम्हें लेने नहीं आएगा। वो उसे एक मोबाइल भी देता है। जेसी को अब अलास्का जाना होता है। जेसी ये अलास्का प्लेस चूज़ करता है क्योंकि माइक को वहाँ जाना होता है। ये हमें जेसी की जो स्पेशल स्टैंड अलोन मूवी है अल कमीनो, इसमें ये सीन दिखाया गया है। तो जेसी अब अलास्का जाना चाहता है। जेसी जब डोर से जा रहा होता है तो ह्यूल उसका वीड चुरा लेता है। फिर जेसी वेट करते हुए दिखा है, पर जब वो देखता है कि उसका वीड वहाँ नहीं है तो वो फिगर आउट कर लेता है कि उसका शक सही था कि वॉल्टर ने ही ब्रॉक को पॉइजन किया था। उसने ह्यूल से वो चुरा लिया और सॉल ने भी उसे मदद की थी। वो बहुत ही चिढ़ जाता है। उसे लेने के लिए वो आदमी आता है पर वो उसके साथ नहीं जाता। फिर को फिर वो सॉल के यहाँ जाता है और उसे बहुत मारता है। वो उसे मारने ही वाला होता है पर सॉल उसे बोलता है कि मुझे वॉल्टर ने बताया था कि वो तुम्हारे अच्छे के लिए कर रहा है, इसलिए मैंने ये किया था। मुझे अगर पता होता कि वॉल्टर क्या करने वाला है तो मैं कभी नहीं करता। फिर जेसी गुस्से गुस्से में वॉल्टर के घर आता है। वॉल्टर के घर जाकर वो सब पेट्रोल से जलाने वाला होता है। वॉल्टर को सॉल कॉल कर देता है। वॉल्टर कार वॉश पर होता है, वहाँ से एक गन निकालता है और उसके घर पर चला जाता है। यही एपिसोड खत्म हो जाता है।